वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल वनस अगें आपका फिर से यहां पे जो कुष्टन था उसमें अचानक कुछ वीडियो जो है कट जाने से जो मैं बता रहा था वो उसके अंदर दिक्कत हो गई थी तो सेकेंड नंबर वीडियो जो है उसमें लास्ट में मैं जो बोल रहा को जब हम डोब करते हैं कहने का मतलब उसको अब द्रब्य मिला करके असुद्ध बनाते हैं तो जो सिलिकॉन का क्रिस्टल है जो सही माने में सुद्ध क्रिस्टल होता है और उसको उस सुद्ध क्रिस्टल को नेज अथवा आंत्री का अर्दचालक बोलते हैं उसके अंदर अहजोक जब DOPIK का तरीके बदोर पांचलाइड नहीं करते हैं, तो वह बाय और गजालग बन जयाता है और, दोह जज दो में हो तरीके से की जाती है, ठीका पैमंधर CW. जबता वाले परमानु द्वारा अब सिलिकॉन है तो मैंने क्या बताया था कि सिलिकॉन का जो आकार है उसी के आकार के बराबर का इसके अंदर परमानु डालना पड़ता है अब सिलिकॉन का जो परमानु संख्या 14 होता है तो उसके बगल वाला जो 13 है अलुमुनियम पीछे और आगे फासपोरस उससे हम इसको डोग कर सकते हैं इसके अंदर असुधी मिला सकते हैं तो अल्मुनियम और फासपोरस के रूप में अगर अल्मुनियम मिलाते हैं तो अल्मुनियम के मिलाने से जो सिलिकॉन है मैंने कहा था उसमें कि सिलिकॉन के अंदर जो सिलिकॉन के पा और उसका जो नेचर होता है हमने कहा था होल के अंदर इलेक्टोन के यहां से आने पे यहां पे hole बन जाएगा तो देख रहे हैं, इलेक्टोन इधार आ रहा है तो hole उदर जा रहा है मतलब इलेक्टोन के just opposite direction में इलेक्टोन के just बिपनी दिसा में चलता है वो positive charge करना था इसके माना जाता है कि hole जो है वो positive charge के तरह है और इसलिए पॉजिटिव का P जो लेते हैं तो P टाइप बोला जाता है, मतलब ये जो है P टाइप सेमी कंड़क्टर बन जाता है, P टाइप सेमी कंड़क्टर मतलब सिलिकोन क्रिस्टल के अंदर अगर तीन सहीं जगता वाले अलमुनियम को मिलाते हैं, तो वो जो है P में अर्वचालक, P टाइप अर्वचालक कैसे बना तो तीन सहीं जगता वाले अब दरवे पदाफ मिलाने से, तीन सहीं जगता वाले कौन है, तो सिलिकोन अगर होता है, तो अलमुनियम मिलाते हैं, जर्मेनियम के पहले जो है आपका, जर्मेनियम के पहले गैलियम आएगा या स्कांदियम को देखते हैं यह जैसे पड़ते हैं तो बोरॉन होता है इलेमिया मोता है फिर इंडियम होता है और यहां पर देखने होता है फिर नकिन स्क्राहिस होता है तो ये कि ऐपका को यह रहा है करें को कॉर सिलिकॉन है उसको उसके पहले हादा कारником को कहां को सिलिकॉन जबं स्थिलिकॉन जर्णिघ सैन्र हम यूज करते हैं गैलियम को सब्सक्ध ते 산aggio लागे तो तीन सब्सक्राई में शारॅन का बाला है सिलिकॉन के आगे आस्पोरत होता है जर्मेनियम के आगे आरसे नहीं होता है ठीक है और इसके आगे एंटी मनिक होता है तो मतलब यह है कि जो सिलिकॉन है उसको अगर हम के सिलिकॉन का पोटिक का इसका है आपका इसका इलेक्रोन होता है पूसका तो इसका को Two, Eight, Four में ने hade बूला था तो बारी कंचह में Reseven इसके भी इसका पही इसको लिखें एक है to two three eight legg यजो हुजाएगा कितना तो इसके फोर्टी ₹ के तो फोर्टीन के आगे जो है गैलियम होता है अस्केंडियम गैलियम नहीं तो यह जर्मेंडियम पर चला जाएगा तो जर्मेंडियम कार्वन वाले में नीचे है सिलिकॉन वाले में तो यहां प्याता है तो शहीं बोर्ण है थर्टी टू हो जाएगा तो यह जो जर्मेंडियम है उसको गैलियम से हम करते हैं तो इसके भी क्योंकि कार्वन वाला गुरूप है ना कार्वन सिलिकॉन है उसके बाद सिलिकॉन है पर फिर जर्मेंडियम है इतना इतना के झाल आप्र एस ट्रॉंशियम है अप्लियां थे इसका मतलब है यह सिलिकॉन जो है और जर्मेनियम है कारवन का तो एट होता है फिर आपका फोटीन होता है फिर जर्मेनियम है आपके तो फोटीन के नीचे 32 होगा तो इसका मतलब है कि यह वाला जो ग्रूप है इसके सारे सारे आयटम में मतलब कार्बन में वह सिलिकॉन में जर्मेनियम में अस्ट्टरों से नाइटिन से Perso था यह उर इलेक्टोन है इसी तरीके से भीव करता है जिसका मतलब सेलिकॉन प्लेस के ऊबर सिलिकॉन को हटा के यहां पर आप गर जर्मिनियम भी रख देंगे तो कोई फर्क नि पड़ता يहां बी उसी तरीकिय के बिव करेगा तो मैं यह करा था कि सिलीकॉन जो है यह creep करेगा दिख किस तरीके से बियेव करेगा की चलिक है। इन जाल करें कि अधुद्रा वैंने लेकिया त्रद क्षिविच ज्यूं लगता हैं और और वी जिसलेत ऐसा है है ना सेविटा पंच वाला जो है सेब तैका इसलिकों के आगे सिलिकों सिलिकों का आगे ठास्पॉरस है और यहाँ पर जर्मैनियम के आगे कौन सा है तो का करते हैं आरसेनिक है ऐसें इसको बोलते हैं तो अगर आग swoją अगर तो सिलिकॉन को तीन सहमें लगता वाले से करेंगे तो यह पोल मनेगा और इसलिए पी टाईंप बनेगा जर्मैनियम को तो यहां पे question number one जो दिया है वही पिया है P type का अर्ध चालग बनाने के लिए जर्मेनियम को किस तक तो त्वारा ढोग दिया जाता है लेकिने अब आपको question में दिख रहा है कि जर्मेनियम को अगर हमको अर्ध चालग बनाना है P type का तो P type के लिए क्या करना पड़ेगा चार जो balance होती है उसके कम बागा मतलब P type में हमको whole create करना यहां पे तो इसका मतलब है whole create करने के लिए जो वीवर है उसके अंदर वो लाने के लिए क्या करना पड़ेगा उसके अंदर तीन सेयो जत्ता वाले जो क्या करते हैं तत्तो हैं एलिमेंट है उसको मिलाना पड़ेगा तीन सेयो जत्ता वाला जो तत्तो है वो आपका जो सिरिकॉन के पास है वो अल्मुनियम है जर्मिनियम को पूछ रहा है तो जर् जवाब गैलियम होना चाहिए ठीक ना तो यह ध्यान तक ना है कि इसी तरीके से आपका दूसरा भी आएगा जो एम टाइप है ना तो पी टाइप का जो है उसमें हम इस तरीके की बात करेंगे तो गैलियम इसका जवाब हो जाएगा ठीक है तो पहला नंबर जो है बी टाइप का रिशालक बनाने के लिए जर्मेनियम को किस तत्तो द्वारा डोप किया जाता है बी टाइप मतलब पॉजिटिव होना चाहिए पॉजिटिव होने का मतलब होल होना चाहिए बीवर होना चाहिए और होल होने के लिए यहाँ पे जो डाले जर्मेनियम है जर्मेनियम के पास भी चार ही इलेक्ट्रोन होते हैं और दूसरा जर्मेनियम मतलब यह जर्मेनियम यहां भी जर्मेनियम यहां जर्मेनियम होगा और चारा सारा जो है जर्मेनियम को एक एक इलेक्ट्रोन देगा लेकिन जैसे ही जर्मेनियम के साथ आप अल्म तो आपका अर्फिंचालग बनाएगा पहला है छो cavit ॵर्षिंचालग बनाएगा जाता है so that we吃 पानों आट कि लिए सीलिकॉन में किसका टोप करते तो एलूमीनियम का टोणिंग करते न तो सीलिकॉ 넣 जाता है और जर्मेनियम के अंदर कियर लिए पिखना है कि हमने आपको बताया था कि देख रहे हैं यहां पे लेक्ट्रोन जो है एक अलमुनियम आपने डाला यहां पे वह बन गया लेकिन कुछ भूल बनते हैं जब आपका रूल्न तापमान पर कुछ तूटजाता है और बारा जाते हैं इसको भरने के लिए यहाँ से तोड़ेगा तो यहां से यहां पे इलेक्ट्रोन आ जाएगा दोड़ करके तो यहां पे इलेक्ट्रोन जम इसको भरेगा तो यहां पे खाली मुझाएगा मतलब क्या है इलेक्ट्रोन जिस डाइक्ट्रोन में जा रहा है यहां से इलेक्ट्रोन आ रहा है उसके विप्रीद दिसा में होल ज इसमें क्या दिख रहा है और टूटने से मान रहा है लेकिन फेवर तूटने से बंद रहा है इसलिए यहां पे बोला जाता है कि जो hole की संख्या है number of holes इसको मैं बोल सकता हूँ यान H यह जो है बड़ा होता है यान E से ठीक है ना लेकिन current किसके होगा भाई तो दोनों से होगा current में तो आप IH plus IE की current को दोनों की बज़ा से ही होगा hole से के बज़ा से भी current होगा और electron की बज़ा से भी current होगा तो इसमें जो hole बड़ुद्धारा है तो दोनों की बज़ा से होगा ना कि इसमें hole भी है लेकिन hole का संख्या जादा है electron का संख्या कम है लेकिन electron के परवाहित होने से भी बड़ुद्धारा होगी और प्रवाहित में से भी बिद्ध धारा होगी, तो टोटल बिद्ध धारा तो फिर से होई होगी है, जो है खोल के चलते हैं, current जो हैं, और जो है आई, और जो इलक्षून के चलते, जो भी च्वाहिद धारा होगी, दोनों को जोड़ देंगे, तो आ झाएगा, अब जो हमार कौण से होते हैं की प्रकार का बढ़ अर्दशाला1 चालक में आवैस वाहत। ऐसमें दिया है आपका की प्रकार के अर्दशालक में आवैस बाहत कौन होते है। अच्छली में मुख्य आवेश्वाहक होना चाहिए, ठीक है ना, मुख्य आवेश्वाहक कौन होते हैं, तो ये मुख्य होना चाहिए, ठीक है ना, ये जो लिखा हुआ है, कि पी प्रकार के अर्ध चालक में आवेश्वाहक के जगपे हमां मुख्य आवेश्वाहक, जैसे इ कि आप इसके अंदर होल उत्पन हो जाता है और उसकी वज़से इसकी संख्या ज्यादा हो जाती है क्यों कि कुछ जो होल होते हैं इलेक्टोन के तूटने से बंगते हैं जब इसके उपर ताख दिया जाता है तो टेंपरिचर बढ़ाया जाता है तो इल्रेटरोंट तोट करके बाहर आता है और कॉल जाता है और ये जो इल्रेट्रोंट आइए पॉड़े самой तो मेरी जवान रहेथा होता है। यहां पर यह मुख्यावेस बाहत कौन से होते हैं तो इसका जवाब है प्रकार के इसके अंदर होते हैं तो यह द्याद अखना है कि भीवर है अगर बोला जाए तो हमने बहुत सारा चीव बताया है एन प्रकार के अलगे जालक में मुख्यावेस बाहते हैं तो इन जो है निगेटिव से बंगता है निगेटिव इलेक्ट्रोन होता है तो इसके बारे में बात करें नहीं लेकिन उसके पहले कुछ पुस्टन और करते हैं जैसे यह वाला कुछन है अर्ध जालकों में अब द्रब मिलाने पर क्या होता है तो ये दिखा आप और आपने अब द्रब मिलाया तो होल वन गया खोल वनने के कारण इसके अंदर पहले पहले जो Ce जब सुध्यवस्था में था तो मैंने क्या बताया था जितना इलेक्टोन टूटके बाहर आता है उतना ही होल बनता है तो एक इलेक्टोन एक होल मतलब एक तो डोपिंग से हो गया और एक टूटने से भी हो गया इस तरह से आकर हमने कहा था चुटकी भर डाल दीजेगा इसक के अंदर होल की वज़र से इसकी चालकता बहुत बढ़ जाएगी तो चालकता बढ़ जाती है तो इसलिए लिखता है जो यहाँ पे अर्ध चालकों में अब दरब मिलाने पर क्या होती है क्या होता है तो बोलेंगे अर्ध चालक की चालकता बढ़ जाती है क्या बोलेंगे फिर कहता है अर्द चालक में बिद्दूद चालकता किसके कारण होती है तो अर्द चालक में बिद्दूद चालकता किसके कारण होती है इलेक्टोन के कारण होती है या होल्स के कारण होती है तो दो तरीकेस होता है अर्द चालक में जो बिद्दूद चालकता होती है वो इले इलेक्ट्रून के प्रवाहित होने के कारण भी होता है और होल्स जो वीवर है उसके प्रवाहित होने के कारण होता है तो अर्द जालक में बिद्दुचा लगता क्या करते हैं किसके कारण होती है तो इलेक्ट्रून और होल्स के क्या करते हैं प्रवाहित होने के कारण होती है दोनों के गतिमान होने के कारम होती है परमसुन्य ताप मान पर तो यह वाला हो गया कुर्शन आख नुम्बर कुर्शन नौ नुम्बर कुर्शन परमसुन्य ताप पर अर्ध चालक किस प्रकार विभार करता है मैंने पहले इसके पहले वाले वीडियो में बताया था अर्ध परमसुन ताप मान पर अर्ध चालक के तरह बेभार करता है। परमसुन ताप मान पर अर्ध चालक के तरह बेभार करता है। परमसुन ताप मान पर अर्ध चालक के तरह बेभार करता है। उसको हम अर्ध चालक करते हैं। के बारे में बता हैं तो बता ही दिया आपको। फिर कहरा है एन परकार का अर्ध चालक बनाने के लिए तो ये वाला और ये वाला कोशन एक ही तरह का है तो भी आप उसके बारे में बात करते हैं। फिर है आपका अर्ध चालक जर्मेनियम क्रिस्टल को अर्ध चालक बनाने के लिए उसमें मिलाने जाने वाले तो फिर ये वाला कोशन अर्ध परकार वाला है। बनाने के लिए हम एक अब में अभुणान का अडर्शन आक हम बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे औस सिलिकॉन यां गर्मेक्त नंकाantर इस बार सिलिकॉन की जल्हक्त करके दिखाए तो जर्मेनियम के भी आउटर्मोस्ट और्बिट में उसी तरीके से चार एलेक्ट्रोन होता है तो जर्मेनियम दफ्स यह हो गया जर्मेनियम ठीक है कि यह जर्मेनियम है कि सारा हर एक डायरेक्शन में जर्मेनियम के साथ यह अटैसर है अगर इस तरीके से जर्मेनियम एक दूसरे से अटैसर होता है तो कि जर्मेनियम के एक गड़ल्ड बूसरे यह जर्मेनियम बेंसर फशे और दोंसार आदर नें का इसका सब्सक्राइप इसकास कई लेक्ट्ण sûस्टाइपिगों इसका इ सब्सक्राइप्टार्शन होता है तो चाह। तो आपस मेन इन दूर्य के साथ कर सकती आगे चलता आई तो कर सकते हैं कि जर्मेनियम का क्रिस्टल भी उसी सथी concept 술 चाहिसे हैं जैसे कि जो इलेक्ट्रोन है, जब जर्मेनियम का केवल क्रिस्टल है, तो उसके अंदर इलेक्ट्रोन है, वो फिर से यह सुद्ध है, जर्मेनियम सुद्ध है, तो इसको निज बोलेंगे, निज अत्वा आंद्री का अर्धचालक बोलेंगे, जर्मेनियम का सुद्ध क्रिस्टल य केवल यह इलेक्ट्रोन के टूतने की ज़र से होती है जो ताफ बुढ़ाने पर खाली जग़ा होता है तो खाली जग़ा को भरने के लिए इंसे बेरा सकता है यहां से आ सकता है इलेक्टोन यहां से भी आ सकता है यह ह Jub को दिक्त रहां ए कि यह से इलेक्टी आहएंगा तो his जर्मेनियम भी में हुए होगा जैसे सिलिकॉन में हो रहा है ठीक है? तो यह जर्मेनियम के क्रिस्टल में अगर केवाल सुद्ध क्रिस्टल देंगे तो उसको में जा आंत्रिक हो लेंगे और उसके अंदर को को यूपिंग नहीं करेंगे तो इसकी कंडक्टिमिटी बहुत कम होती है लेक्ट्रोन और फोल की बढ़ाने पर वही कोली बनेगा तो इस में सुध्ध वस्था में तो यानी इबरावर इनेश होगा और टोटल करेंड तो देखिए गा तो आई-ई-प्रसाइप होगा कि इलेक्ट्रोन से इलेक्ट्रोन मुक्त अवस्था में बाहर में और यह वाला जो बैलन्स इलेक्ट्रोन है मतलब कर सकते हैं यह सयोजी बंदन जो है सयोजी बैंट में इलेक्ट्रोन जो है उसकी वज़ा से और यह जो बाहर में चालंग बैंट में जो इलेक्ट्रोन ह लेकिन बहुत ज्यादा इलेक्टूर नहीं होता जितना टूटेगा ताप से उत्माई होता इसलिए बहुत ज्यादा इसकी चलकता नहीं बढ़ती और इसलिए इसका प्रियोग आप बहुत बड़े पैवाने पर नहीं कर सकते तो क्या करेंगे इसको फिर से असुद्ध करने के लिए इसके अंदर कोई तत्व मिलाएगे है ना तो वो तत्व जो है कौनजा तत्व होगा उसके बारे में हम लोग अगर बात करेंगे तो तत्व जो है इसके पास जो हम डालते हैं वो कौनजा तत्व डालते हैं तो इसके अंदर फिर से इसके जर्मेनियम के पास तो डर्मेनियम के पासवाला कौन सा होगा रभी ये जो है ये दों गर्स है और इसके अगे जर्मेनियम के आगे आगे आरस将ी एक तो अगर आपने ऐसे दाल दिया तो आरसनी के पास 5 एकष्टलेस के बाहर इसके बाहर यत्रों ओनल्डेस तो आर्सनीक यह ली हो गया एक कर दोन्या इस वाले जर्मीनियम का यह करदे नरूर पिलीक्टॉण। एक electron जो arsenic है ये वाला चार electron और एक electron के लिए जगह ही नहीद तो इसका यह electron free रह जाता है तो यह electron जो है वो कह स़कते एक तरीके सेlamation पावन ton asre बचा रह जाता है और यही electron जो होता है वह वो सही मायने में इसके अंदर free फार्म में होता है मतलब थोड़ा सा जर्मीनम डालिये गा तो दूनियाबर का इलेक्ट्रोण do hört हो जब आपका ये तूटेगा जब ये तूटेगा मतलब ये कोई इउलेक्ट्रोन यहां से तूटेई ऐसा हो सकता है तो प्रॉट तो बन जाए उसका मैं कंद जितना और इलेक्टोन तो चुट्की डाल दिजेगा एक चुट्की आपका आर्सेनिक तो उसके इंदर दुनिया का एक्रचा में इहां से भी आ रही है और और तापव्ने से जो Somewhere निकल रहा है उससे भी या रही तो हैँसे इलेक्टूरन बहुत ज्यादा हो nawet होजाएगा तो इलेक्टूर्ण कि संख्या यहां पर बहुत ज्यादा हो जाती है और इलेक्टूर्ण जो होता है वो नीगेंटिव नीचार्ज ह होता है कि इलक्षूर की संख्या बहुत जादा होती है नीडेटिव ली चार्ज होता है और वही से एंग लेते हैं जिसको कहते हैं के न टाइब तो 5 सहीोजाक्ता वाले जब आप दाओने हैं ठीक जब 5 सहीोजाक्ता वाले जब डाओने हैं में पाथ सयोजकता वाले तत्यों को मिलाया जाता है ठिक है ना तो वह एद प्रकार का अर्ध चालक का अर। बहुट बढ़ जाती है ठिक है ना तो दिख रहा है आपसे पूछ रहा है कि है प्रकार के अर। चालक मिर मुख्य आवेश कौम से होते हैं लेक्ट्रोन बढ़िया तो नीगेसि होता है तो इसी लिए एलेक्ट्रोन की संख्या बहुत जादा भूती है कोल से जब का बनाते हैं तो एंटाइप में यह संख्या ग्री होगा नता अीज दालते जाईएगा उतनह इनेक्ट्रोन चाक से भी तूटा तो लेक्टोर का संख्या बढ़ाल जाता है ओर फोल का शंख्या कव जाता है तो यह हो जाखा का फिर एक था किनल का अरध्यानग वनाने के लिए सुद्ध सिलपंग में मिला जाने वाला असुद्ध पर्मानु फासपोरस होगा इस उसमें आर्सेलिक नहीं दीजेगा क्योंकि साइज जैम होना चाहिए तो सिलिकॉन का फास्पोरस होगा तो सिलिकॉन जब पूछा जाए तो इसके सामने ज़स्ट बाद वाला वह पांच बाला फास्पोरस है तो वह होगा और जर्मेनियम क्रिश्टल को अगर इन परकार का ब बनाएंगे तो पांच सेयोजक्ता जब भी प्रकार का बनाएंगे तो तीन सेयोजक्ता तो जर्मोनियम के सामने वाला जो है आपको आर्सेलिक मिलाना पड़ेगा इसकी सेयोजक्ता पांच होती है तो एन परकार का अर्द चालक अगर बनाते हैं तो पांच सेयोजक्ता पी जर्मेनियम के साथ गैलियम को मिलाएंगे, सिलिकॉन के साथ हल्मुनियम को मिलाएंगे, एन्टाइट का बनाएंगे तो सिलिकॉन के साथ उसके आगे वाला फास्पोरस को मिलाएंगे, जर्मेनियम के साथ फास्पोरस नहीं मिलाएंगे, पांस का समय रखता है तब भी क्यों एमोनियम का साईज बड़ा है और ये फासपरस का साईज छोटा है दो अलग-अलग साईज का मिलाने से crystal का जो stability है जो अस्थाय़ तो है वह बहुत ही जादा घट जाता है इसलिए same size का मिलाना चाहिए तो कैसा होना चाहिए पदार्थ गोबिंग जो element है कैसा होना चाहिए ये भी पूछता है तो आप ये कह सकते हैं कि उसका आकार सेम होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए कि crystal के अंदर fit कर जाए और वो इसके जो style तो है उसको किसी भी तरीके से खराब ना करे फिक ना तो जो crystal है उसमें style तो बना रहे और बहुत विरहत रूब से बताया है जिससे कि यागया और प्संदेत वो समझा ले ठीक है न तो यह ध्यान रखेगा तो निगेटिव कैसे बनता है, ten type कैसे बनता है, three type कैसे बनता है जो अर्दचालक है ठीक है न जिसको हम कह सकते हैं कि ये जो है जो फी टाइप चालक में दोनों आते हैं, N-type का भी, P-type का भी, और नीज में तो एबदम सुद्ध वाला है, सिलिकॉन का, और जर्मेनियम का जो क्रिस्टल होता है, सुद्ध फॉर्म में उसी को बोलते हैं, अब बाई में N-type, मतलब सिलिकॉन जर्मेनियम क्रिस्टल के अंदर कुछ मिलाते हैं, या तो आर्सेनिक मिलाएंगे, या गैलियम मिलाएंगे, सिलिकॉन का रहता है, या तो अल्मुनियम मिलाते, या तो फासपोरस मिलाते, ठीक है न, इसके बाद फिर से कुछ कोस्टन लेकर के मिलेंगे, उसको साथ ही डिसकस करेंगे, ठीक है, जिससे कि आपको समझने आता रहें, साथ साथ बताते रहें, ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर आप लोगों से,